Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. बच्चों, इस वीडियो में तो मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट PDF शेयर कर रहा हूं और वो PDF है आपके half yearly exams के पॉइंट ऑफ व्यू से महा इंपॉर्टेंट। जितनी भी derivations हैं आपकी book 1 में, वो सारी derivations का मैं PDF आपको दे रहा हूं चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज। बढ़िया तरीके से वो सारी derivations लिखी गई हैं, प्रॉपर वही लैंग्वेज यूज करके जैसी आपको एग्जाम में लिखकर आनी है, तो आप उस PDF को डाउनलोड कर लेना और वहां से अपनी प्रिपरेशन कर लेना। अभी पीछे एक वीडियो पे मुझे कमेंट आया कि आपके जो डॉक्यूमेंट है उसमें कुछ गलतियां, don't share the wrong information या don't share the wrong document. बच्चों, I am trying to help you. गलती हो सकता है एक आधी आज आ गई हो, बीच में टाइपिंग में हो गई हो, डायग्राम में हो गई हो, सो दैट इज ओके। अगर आपको दिखाई देती है कुछ इस तरीके की मिस्टेक तो आप मुझे बता दो कि सर इस इस जगह पर ये हमको थोड़ी सी गलती लग रही है, उसको मैं मॉडिफाई करके डाल दूंगा, ठीक है। तो बुरा नहीं मानो भाई, नाराज नहीं हो, सर आपकी हेल्प करने के लिए हैं, ज्यादा से ज्यादा मैं आपकी मदद करना चाहता हूं, इसीलिए आपके साथ ये सारी चीजें शेयर करता हूं। तो बुक्स में भी लिखा होता है भाई, एरर तो बुक्स में भी आ जाते हैं, बुक्स में लिखा होता है कि भैया कोई गलती हो तो बता देना। तो मेरे में भी अगर डॉक्यूमेंट्स में भी मैंने बहुत अपनी मेहनत से बनाए हैं, बहुत अच्छे से बनाए हैं, एक एक चीज का ध्यान रखा है और आपको बेस्ट से बेस्ट दूं, इसी पे मेरा हमेशा फोकस रहता है। लेकिन अगर आपको फिर भी एक आधी गलती लगती है तो प्लीज पॉइंट आउट करके बता देना, ताकि मैं करेक्ट करके फिर से लिंक शेयर कर दूं और जो बच्चे बाद में डाउनलोड करें उनको आपकी वजह से कुछ फायदा हो जाए, है ना। बट मुझे मुझे इससे रिलेटेड आपको कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बतानी है। ये पूरी पूरी सारी बातें सुन के इस वीडियो को अच्छे से देख के ही उसको डाउनलोड करना और उसके बाद प्रिपरेशन करने बैठना, ठीक है। ओके, सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो डेरिवेशन हम शेयर कर रहे हैं, यानी कि हम, यानी कि मनदीप नाम के भाई साहब जो सब उड़ा देते हैं एक ही बार में, ये कितनी इंपॉर्टेंट है, है ना। ये जो डेरिवेशन है ये कितनी इंपॉर्टेंट है। बच्चों, आप जानते हो कि पेपर का फॉर्मेट काफी तरह से बदल चुका है, नए नए टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं, है ना। असर्शन रीजन है, केस स्टडी है, एमसीक्यूज हैं, फिल इन द ब्लैंक्स। पहले नहीं आते थे, अभी टर्म वन टर्म टू में तो आए हैं, बट उससे पहले नहीं आते थे। तो पहले derivations बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती थी और वो बहुत बड़ा पार्ट होती थी आपके पेपर का, लेकिन अब सीन बदल चुका है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये डेरिवेशन जो है कितनी इंपॉर्टेंट है और कितनी नहीं है, ताकि आप अपना पूरा ही समय इन पे खराब करो या ना करो, है ना, उसकी बात करते हैं। और अगर हम बहुत बड़े पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि आप, आपका कोई इंटरेस्ट ही नहीं है क्लास ट्वेल्थ की प्रिपरेशन के लिए, आप जेई नीट पे फोकस कर रहे हो, आप यहाँ पे चाहते हो चलो ठीक है भाई मेरे ठीक ठाक मार्क्स आ जाएं, तो, तो आपके लिए ऑब्वियसली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इनके रिजल्ट्स इंपॉर्टेंट है। हाँ, बट इनको समझ के प्रिपेयर करने से आपकी फिजिक्स की अंडरस्टैंडिंग जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ेगी, तो वो आपको रिजल्ट्स में भी काम आएगी, न्यूमेरिकल्स में भी काम आएगी। लेकिन अभी अभी half yearly exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें या प्री बोर्ड के पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये derivations उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी आज से दो तीन साल के पहले के पेपर में अगर मैं बोलता तो मैं बोलता सत्तर में से बेटा तेरा 40-50 नंबर का तो यहां से पेपर आ जाएगा। बट अभी भी मैं ये बोल रहा हूं कि 20 टू 25 मार्क्स का पेपर आपका मिनिमम बता रहा हूं, ज्यादा भी हो सकता है, यहां से डायरेक्टली आएगा। और इनडायरेक्टली तो पूछो ही मत, क्योंकि इतने सारे टॉपिक्स इसमें कवर हो रहे हैं, तो कुछ ना कुछ आपके काम आएगा, एमसीक्यू में काम आएगा, असर्शन रीजन में काम आएगा, ठीक है, वो बात। अच्छा, प्री रिक्वायरमेंट्स, आपको चैप्टर आता होना चाहिए। डेरिवेशन उठा के रट्टे मारने शुरू कर दोगे, आज रट्टा मारोगे कल तक भूल जाओगे। पेपर कल ही है फिर तो ठीक है, लेकिन अगर कल भी है तो भी रट्टा मारना एक बहुत बड़ा रिस्क है। पेपर का इतना नर्वसनेस होता है, इतना टेंशन होता है कि आप पेपर में जाके तो भूल ही सकते हो। तो प्री रिक्वायरमेंट क्या है कि आपको चैप्टर आता होना चाहिए। अगर आपके टीचर ने बोला बेटा इस वाले चैप्टर से तो बहुत डेरिवेशन देने वाले हैं हम, तो आप सोच रहे हो यार इस चैप्टर की तो कर ही जाऊं, तो पहले उसका वन शॉट वीडियो देख लो। जो चैप्टर आपको नहीं आता और आपको उसकी derivations प्रिपेयर करनी है तो एक बार उसका वन शॉट वीडियो देख लो, उसके बाद derivations प्रिपेयर करो, ठीक है। वेटेज, वेटेज का मतलब है कि ये डेरिवेशन जो है कितने मार्क्स की हैं, टोटल नहीं, हर एक डेरिवेशन जो यहाँ पर है ना कोई बड़ी डेरिवेशन नहीं है, टू टू थ्री मार्क्स की है, ठीक है। अगर आपको कोई कंफ्यूजन लगे और पर्टिकुलरली पता करना हो कि सर ये वाली एग्जैक्टली ज़्यादा टू की आती है थ्री की आती है, तो कमेंट करके पूछ लेना, मैं बता दूंगा। बट दो से तीन नंबर की ये derivations हैं जितनी भी हैं यहाँ पे, ठीक है। हाउ टू प्रिपेयर, किसी भी डेरिवेशन को अगर आप बहुत ही ज़्यादा बॉन्ड नहीं हो, बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं हो, तो किसी भी डेरिवेशन को बिना लिखे प्रिपेयर मत करना। लिख लिख के प्रिपेयर करो, टाइम चेक करो कि आपको कितना टाइम लग रहा है। दो से तीन नंबर की अगर ये डेरिवेशन है तो हर derivation you are suppose to complete in five minutes. तो पांच मिनट में प्रॉपर उसी फॉर्मेट के साथ, उसी लैंग्वेज के साथ, बढ़िया डायग्राम के साथ आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, ये पढ़ के नहीं पता चलेगा। तो आपको लिख लिख के ये सारी derivations को प्रिपेयर करना है, ठीक है। अब आप उस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर सकते हो। फिर भी हो सकता है मैं कुछ बताना भूल गया हूं, आपके दिमाग में कोई प्रश्न आए तो मेरे से कमेंट करके पूछ लेना, मैं बता दूंगा। अब उस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर लो और शुरू हो जाओ, और ऑल द वेरी बेस्ट। बहुत अच्छा आप स्कोर कर लोगे अपने half yearly exam में अगर ये सारी derivations अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे तो। चलता हूं।